वे एवरिवन, कॉंपुटर मेंटेनेंस एन ट्रेबल सुटिंग ना लेक्चर नंबर नैंथ मा हवे आपने थियरी पोर्शन मा अगड़ वच्छू अनि पेला ना लेक्चर मा आपने प्रेक्टिकल सेशन डिसकस करेलो अनि अनि पेला आपने बस्टांड़ड विसे डिसकस करता हाता तो जस्ट फोल यौर्रिविजन के बस्टांड़र मा आपने पहला करेक्चर चुए आता वी एव डू जस्ट विक रिविजिन क्वाकां पर भी अलबीट नियुक्स है क्यों σबय दोस्ते बस सून स्यंक्तल है क्यों संब्साइवे उंक्यावरogen। ऐसे संब करते हैं पोडो होई ए मुझे विजरी ते बस स्पीड तो कार्नी इस्पीड केट लिए याई वे तो 4 ट्रेक चे पर्न ए 4 ट्रेक उपर कार्नी स्पीड केट लीचाहे बरवर तो एसों थ्यू बस स्पीड देन आफटर बस बैंड विदेले मल्टिप्लिकेशन ओफ बोथ वर्ट स्पीड एन विट इस कॉल्ड बास बैंड विद देन आफटर बस इंटरफेसिंग इंटरफेसिंग एडलेके अरलग अलग डिवाइसे सवचे कॉम्युन के विडियोल्ट रही था से थो के के एना माथ्आ जय डीवाइस पूर उपार से लिवाइस इर भीज गया से-した d4 ओनटरंटिंग लिवाइसे चेके तो कांविंग इंह ज़िक python रेयग ने चिट से इंटर इनसे पकर भाजा सिब्समिंग ईंटरफेसिंग इंटरफस मास्ट के information ने deal करवा माटे सेनी requirement पर से तो के के processor नी तो प्रोसेसर जो आमाज बीजी दिये information ट्रांसफर करवा माँ तो एनु एक्ट्यूल टास्क छे करी शक्तो नथी तो एटला माटे सू करी शक्ते ए तो के जह मीडल में प्रोसेसर बढ़ने छे एनिकडी जाये और इनी जग्या है बीजू कोई छे बीजू कोई डीवाइस हुए कि जह आख्या को कंट्रोल दे लिए तो एसु था एक्यू बस मास्टरिंग तो आटले आपनों अल्रेडी लेक्चर नेंबर सेवन मां डिसकस कही रूँ तू इस जस्ट फोर यूर क्वीक रिवीजन बराबर हवे अपने चिकेजर 750 जहां डिसकस कर सूं इसकस बस ओर्गेञेजरिशन तो अवे बैस ओर्गेलेजरीशन नू आर्कीडेक्ट्यच्र पहला तो जोए इस अ के वीडिते ओर्गेनाइस कर रही होई चाह बैबर तो अवे शर ऐए फीगर मां बहते हूँ चे ए मुझा फ्रस्ट अफ्र सो चे तो के CPU wherever CPU चे आहिए ओके पची CPU चे को नी जोड़े करनेक थाई चे तो के RAM जोड़े रेम जोड़े कनेक थाई पने को ना थरू वाय है system bus चे अब कमिनिकेशन कर से को ना थरू ब्रीज थू शुल्बस अबसतो ने सुंगे वाय बस इंटर फेसिंग ब्राबर कicemिनिकेशन थे वाय वर सीज्चत चे एंसिस्ट्रम बस मातें CPU बस सुधी डेटा पोचार से तोगे drives, keyboards, mouse, ports, adapters, बराबर आ बद्दे बदा सुँ आउसे I.O. units ए I.O. buses थ्रू communication कर से रेम छे, रेम छे ए इंटर्नल पार्ट्स आवे इंटर्नल पार्ट्स आवे एटले एचे एकोना थ्रू communication कर से system bus थ्रू तो आ आखु bus organization के विरी तेथा आर्किटेक्चर छे बराबर आ फिगर शे एनने याद राखवी important छे ओके हवे आपड़े theory portion जोए ओके bus organization a bus is a collection of wires थ्रू वीच डेटा is transmitted from one part of computer to another actual bus न मेनिंग सुछे डेटा ट्रांसफर करे छे in computer system बराबर जेनात्री डेटा छे एक पार्ट माथी बीजा पार्ट माँ ट्रांसपर्ताई छे जे पैसेंजर छे एक सीटी माथी बीजा सीटी माँ ट्रांसपर्तावा माटे पन इन्टेनल बस न यूस करता होई सेम एज वस्तु लागू पड़े computer system मा बराबर when used in reference to personal computer the term bus usually refers to internal bus बराबर यवे लेके personal computer नूँ जे एपार्ट माटे अले डिस्कस करता होई त्यार बस यवे वस्तु लेके internal bus बराबर जो internal data transfer करवा माटे एक पार्ट माथी बीजा पार्ट मा सेन करवा माटे जेनों यूसता है ए बस नू वरेबर एक्स्टरनल कोई पाट माटे नहीं दिस इस अ बस देट कनेंट्स ओल दे इंटरनल कॉंपुटर कंपोनेंट्स तु दे सी पी यू एंड दे मेंन मेंबरी हमना जा पड़ी जो यू के जे सी पी यू छे मेंन मेंबरी ये वरेबर एनी जोड़े सो करसे धरे के धरे कंपोनेंट्स छे यू कनेक्ट करसे there is also an expansion bus that enables expansion boards to access the CPU and memory expansion buses पन छे, जेसू थासे तो के expansion board मा छे expansion board एटले के पाच्छर्थी जेटला add-on devices कही राचे ये पाच्छर्थी device add कही राचे एमा थी कहाई data छे, एने CPU हो था तो memory नो access करो होई तो एना माटे ए यूस के नो कर से, तो के expansion bus नो, पर एना माटे यूस कर से expansion bus नो, most modern PCs have at least four buses, तो जे होई ना PCS आई पाचे, at least four buses तो हसे जे, the processor bus, एमा थी पहली bus कही जे processor bus, this is the highest level bus that the chipset uses to send information to and from the processor, एक लेके processor माथी अने processor ने, information send कर वा माटे काई bus नो, यूस था से processor bus नो, बरेबर अने आ छे, ए highest level नी bus छे, second one is the cache bus, बरेबर cache bus सुंखर से, it is a higher level architecture, such as those used by the Pentium Pro and Pentium 2, employ a dedicated bus for accessing the system case, system case छे, एने access कर वा माटे पर्टिक्यूलर छे, एक केस bus छे, एनू, डिसाइनिक कर रू छे, एने जनरली के माँ होई छे, Pentium Pro ने, Pentium 2 मा, okay, now third one is memory bus, this is a second level system bus that connects the memory subsystem to the chipset and the processor, in some system, the processor and the memory buses are the same thing, okay, हवे जो असू की दू छे, कि क्यारे यूज थाई छे, एक चूल मा, तो के यारे, memory subsystem छे, ये memory subsystem ने chipset जोडे करने करवी होई, तो memory bus नो, यूज थाई छे, पड़ अमूख system मा, processor अने memory bus छे, एवे ये सेम वस्तू छे, प्रावर एले के एक च बही ने, भी अलग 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 bus create करवा मैंना थी, एवे एक च बहस नो, यूज थाई छे, next one is local I.O bus, चो 4 टाइप नी bus की दी, first काई कि दी, okay, the processor bus, the cache bus, then after, the memory bus and the local I.O. bus, okay, this is fourth one, the local I.O. bus, this is a high-speed input-output bus, used for connecting performance critical peripherals to the memory, chipset and processor. for example, video cards, disk storage devices, high-speed network interfaces, generally use a bus of this short, the two most common local I.O. busses are VESA local bus and PCI bus, आ bus ने पन अपने detail मां discuss कर सू, तो, एक चुल मां टोटल 4 टाइप नी bus छे, जे आपने आ बस ओर्गेनेजेशन मां छे, ए खबर पड़ से, के जे आपने आर्किटेक्टेक्टर जोई उतू, ए आर्किटेक्टर मां आपने एक चुल मां छे, ए आ चारे चार टाइप नी bus छे, एक अबर पड़े छे, बराबर, एक वार आपने जोई लाए आर्किटेक्टर, ओके, तो, ही एर सिस्टम बस, बराबर, के जे एक कॉमिनिकेशन प्रूरू पाड़े छे, बराबर, खणी वकत, मेम्री, आने जे प्रोसेसर बस होई छे, बे सेम होई छे, आने बीजु, आयो बस होई छे, आने केस जोडे कॉमिनिकेशन प्रूरू पाड़े छे, ए केस बस होई छे, बराबर तो, इस बस ओर्गनाजेशन अ कोई, मोविं फरवद तो आर नेक्स घुपी, 4 पनी बस अप्र जे प्रोसेसर, केस, जेन अफ्र मेम्री, आने लोकल आयो, आने लास वंच्छ, आने लास बंच्छ, इस बस तेस बस टूर पर जोगर पर परीफर लाह जार प्रिफर् लो स्पीड नेटवरकेंग आ बदा माते के जह माँ स्लोवर पेरिफारल पेरिफेरश से लेंगे पाचहूर्थी एड करेला डिवाईसएस माँ स्लोवर डिवाईसपीश हूई चैमेंगे माइक च्छे, मोडम च՛े, रेगूलर साउं काड़ च्रे low speed networking छे तो ये बदा माटे से नो use था से standard IO bus it is also compatible with older devices और ये older devices माटे compatible छे ओके so this is all about bus organization और बस standard मा आ लास्ट पॉइंट अथो bus organization पहलो क्यो होतो तो के बस नी width केटली छे second one तो के बस नी speed केटली छे then after bus नू throughput केटलू आवे छे then after bus interfacing, bus mastering and last one is bus organization ओके now let us discuss ISA bus industry standard architecture आमी पहलाना lecture मा आपने खणा बदा bus नू लिस्ट के रूतू तो एमा थी first start करिये industry standard architecture आ फिगर छे एमें particular internet उपरसीज लिती छे just for your reference बराबर बाकी जो एक्चुली बुक मा फिगर आपे ली छे यापने होवे जोसू के आवा टाइप नी एक्चुल मा छे आएसे बस छे यह देखाई छे ओके ओवे आज छे एक्रोस सेक्शन ओफ आएसे बस एक्चुल मा आ फिगर छे यह तमारे note-down करवानी रह से एले के in examination you have to draw this figure दिस एक्रोस सेक्शन ओफ आएसे बस एजी छे यह दोई रहावर आवर आवावर आवर आव आएसे चेंचेंग फोर इंदस्ट्री स्तानर अर्किटेक्च्च्च्च्च्च्च्च पहला तो दरेक दरेक बस्ना फुल-फॉम आवरता हो आजू यह which is the most common bus in the PC world अवे जो तमने एतो खबर चे bus नो यूसे ने माटे थाई चे डेटा ट्रांसफर करवा माटे तो डेटा ट्रांसफर करवा माटे bus नो यूसे थाई चे तो आचे इन जनरल चे ए PC मा यूसे थाई चे तो ISA bus is still stay in the newest computers अजी ना जो लाटेस्ट कॉंप्यूटर आई वाचे एमा पन ISA bus चे डिस्पाइड दो फेक्ट तेट इट इस लाज़ली अंचे चेंज़ सिंस इट वोज एक्सपांडेट टू 16 बीट्स एतले के 16 बीट माँ एक्सपांड था या पची ए अंचेंज़ चे एटले के एमा काई चेंज काई रो न थी छ तापण ए बस चे ए अजी कॉंप्यूटर सिस्टम माँ छे तो ISA bus eventually become a narrow to performance and was enlarged with additional high-speed buses बराबर अवे eventually एटले के ISA bus चे एनो performance ओच हूँ छे और बीजी छे एक गणीबधी high-speed bus चे ए आउती गई छे there are still many devices for which the ISA speed is more than sufficient एटले के गणा बता हजी एवा devices चे के एना माटे ISA नी जो speed चे एए sufficient करता पड मवधा रह चे means more than sufficient बराबर standard models एटले के ए माच पर्टिक्यूलर ISA नी speed चे एए enough चे so this is a ISA standard architecture बराबर आईया figure आपे ली छे के टोटल केटली pins नूँ आवी रिते ISA bus चे ए बनेली हुई the original ISA bus on the IBM PC was 8 beats wide 8 beats wide एटले के एट टाइम यह माथी 8 beats पास था इशो के चो बस width जोई थी बराबर एटले जो ए standard याद से तो त्यार समझू easy रह से reflecting the 8-bit data width of the internal 8088 processor system bus and run at 4.77MHz एटले के एटले के एटले के एटले के ली छे 4.77MHz नी आट बेट नी वीट चे एटले के Intel 8088 मा एटले जी speed नो data चे एटले के ली जरूर हती बराबर एटले के ली यह 4.77MHz with the speed of the first 8088 the IBM A T was introduced which was used the Intel 80286 ओके एट जए पोवर संचे गादले बस था आए रिटाचे एड़नी स्थाए जयरी हती now, the ISA bus provides reasonable throughput for low-bandwidth devices and virtually assures compatibility with almost every PC on the market जो बेनिफेट्स हूँ छे के लो बेंड वीत वाड़ा जे डिवाइसेज हुए इन्हे माटे छे या सारो थ्रूपुट प्रोवाइड करे छे औने यहनी बद्दा जे PC होई चे यहनी जोड़े कमपेटिबिलिटी छे कमपेटिबिलिटी इस मोस्त इंपोर्टन बरावर अमुक सिस्टम जोड़े कमपेटिबल होए अमुक ना होए तो यह धियान राकू पड़े पड़े पन आयसे बस शे ओल्मोस्त बद्दाज PC जोड़े कमपेटिबल छे बरावर दायसे बस हैस दिवा डिवाइसे बराबर वे केवडी ते वर्क करेचे जोये एमा पेलू जोये छे इंटरनल आयसे बस दिस यूज़े ओन दो सिंपल पोर्ट्स लाग कीबोर्ड डिस्क ट्रीड्राइव सीडियल और पेरलल पोर्ट्स अवी बदी जोगे चे इंटरनल आयसे बस नो यूसताई चे तर एक्स्टेनल एक्स्टेनल एक्सन बस दिस केन बी कनेक्टेट विद ग्नेक्टेट विद 16-bit ISA अडेप्टर जोड़े चे कनेक्ट थाए तो के जैस एक्स्टेन बिट आयसे अडेप्टर होये चे एन्नी जोडे गनेक्ट थासे बर्याबर इले बेई यूनित मां डिवा बस कंट्रोलर छे बराबर तो बस कंट्रोलर छे बस कंट्रोलर आये से बस चे तो इंटर्नल उनीट्स छे एक नहीं जोड़े वर्क कर से कीबोड कोम 1 & 2 डिस्क्रे ड्राइव एक्सेशनल डिवाइस आसे एनी जोडे तो आयसे बस छे तो आयसे बस नो ग्वेश्चिन पुछाई थ्री मार्ग्स मां explain ISA बस architecture तो सु करवानू पहला जे cross section वाड़ी figure जोएती ए पहली figure second one एनो जे pin diagram तो ए अने third one छे internal and external units तो total three figures plus एनू description ए बजो तमारे write down करवानू रेसे so this is all about industry standard architecture बस आटली वस्तू छे ये तमारे लखवानी रेसे now let us discuss MCA micro channel architecture बराबर हवे second बस जो है अपने micro channel architecture MCA stands for micro channel architecture वोज IBM's attempt to really replace the ISA बस with something bigger and better कोई एक वस्तू market मा आवे ये तले नी competition मा भीजी वस्तू आवे ज़ बराबर एनू जे आ एक्जाम्पल छे कि ISA बस करता का एक वजार ये बेटर अने बीगर लए वा मा कुण आवे वू तो के IBM सु एने लई वा तो के micro channel architecture MCA is 32 bit wide वोमा थी एट तैम केटलो data पास था तो तो 8 bit आमा थी केटलो bit पास थासे 32 bits थे एटा पास थासे एंड सु ओफर करे शे several significant improvement over ISA एटले के जो काईक competition मा उतरे छे ब्रेवर काईक new लई आवे छे तो something better तो इने करूँच पड़े एले एसु करसे ISA मा improvement करसे इट हैड far superior throughput to the ISA bus the MCA bus supported bus mastering adapters for great efficiency including proper bus arbitration वे जो ISA bus करता सू आपे चे वधा रहे तो के एक तो throughput वधिग्यू सु का मेने throughput वई दू तो के 32 बीट आवी ग्यू एटले throughput एक चुल मा सूँ होए width नू अने speed नू बेह नू multiplication तो throughput वधिग्यू बीजू यह सूँ प्रोवाइड करे छे bus mastering वे bus standard जोए आता तो bus standard मा आपने bus mastering वे से डिसकस कई दो थो तो bus mastering एटले सू तो के प्रोसेसर ने वच्चे नहीं लागे आवाणू कोई एवू device लावाणू के जह एज़ middleman work करसे औने बधा data नू बधो data transfer तो एनू controlling करसे बरबर तो होवे bus mastering कोण प्रिक्चर मा लागे वू तो के MCA bus एले का IBM वड़ा MCA bus डिजाइन करी तो ए बस तो छे विक्चर मा लागे वाजे ती करी ने सू मरसे greater efficiency provide थसे बराबर शे एले काईक एक bus करता बीजी bus नवी आवे शे तो मां काईक तो इंप्रूव थेलू हूँ जुए MCA automatically configure adapter cards so there was no need to fiddle with jumpers बराबर jumper ससू छहे आपने आप चेप्टर ना end मां डिस्कस कर सू jumper setting छहे आवे छे पर jumper ने requirements सुका मेंने नती रहती तो क्या automatically छे adapter card ने छे configure करे छे एतला माटे the two main reason for MCA would be failure in the market place okay अटलू बदू new वस्तू लाए वी efficiency वधा रहे छे MCA बसमा adapter card automatically configure थाई जाई छे पचिसू थाई छे तो के EMA छे एनी throughput वधा रहे आवे छे बराबर छत्ता पन ए फेल गए marketplace मां सुका मेंने फेल गए तो इना बे रिजन छे कया कया तो के पेलू first they made MCA incompatible with ISA this means ISA cards will not work at all in an MCA system वे जो आपणी पासे ISA card पेला हाता तो एमां ISA bus work करती थी अवे MCA bus आई वी तो कोई instantly पूता नी system तो ना change करें पर आबर जो वे system change नती करता तो MCA bus छे यानी जोडे compatible छे ने येटले डिरेकली ये MCA bus नो use करी शकता नती so this is first reason केने छे incompatible वनाई वी ISA जोडे second IBM decided to make the MCA bus proprietary अवे बीजू वस्तो आई बीए में सो decide कई रू के MCA bus ने proprietary प्रोप्राइडिटरी एटले सो के एने पोता ना access चे एन पोता नी passage रहेको एमां बीजा कोई काई change नो करी सके के नो काई edit करी शके बराबर एटले एमां कोई बीजा चे ये पोता नो output आपी शके के नहीं सुका मेंने तो के के आई बीए में चे एने प्रोप्राइडिटरी डएकी अवे सपोज कोई हूं एप्लिगेशन बना होचो एप्लिगेशन होँ ओपन सोर्स बना ओपनली ओपन सोर्स आपी दो चो बधाने के एमां काई fault अथवा तो काई issue आवे तो बधा छे एमां के चेंजिस करी आने पोत पोतानी रिते यूज करी शके अथवाद तो बधाने पर्मीशन ना पुछता पर अमों के वी कंपनी छे क्यों के लोको करवा मागता होई तो ये करी शके पर आई बीए में चे इने पोतानी पांसे ज्राइकी जयती करी ने पेलू MCA बस ने इंकंपेटिबल बनाए विया और बीजू MCA बस ने प्रोप्राइटरी रह खी तो इस ओल अबाउट MCA बस नाउ लेट अस डिसकूस थर्ड बस EISA एक्स्टेंडेड इंडस्ट्री स्टांडर्ड आर्किटेक्चर उके पेली का यह थी ISA बस बिजी तो कि IBM बड़ाये हो कि दुके अमें आना थी कि एक बीगर ने बैटर लाया हुए तो IMC यह बस आई भी हाँ थर्ड चाहिए एक्स्टेंडेड इंडस्ट्री स्टांडर्ड आर्किटेक्चर शे एकले के ISA बस नेज एक्स्टेंड करिया से सो इस फिगर इस फॉर योर रेफ्रेंस के तमें आई इंटरनेट उपर ते लिए आवा टैप नी एक्चूल मां बस शे ए देखाई चाह आपने आगड़ों ये जो आइसे बस ने इसे बसना क्रोस सेक्षन मां सू फेर शे तो कि आए से बस मां खाले यह उआ बेज ये एक और याप ये नहीं पर नहीं है तो क्रोस सेक्षन आइसे बस नाँ, EISS 10 for extended industry standard architecture चो बदे बदा बस ना full form या दोवा जोए there will be question of two marks and in that there will be asked of full form okay, compact developed EISS standard bus okay, वे जो MCA bus कोने developed कोई री थी IBM बड़ा है EISS standard bus कोने developed कोई री तोके compact बराबर छे compact avoided the two key mistakes that IBM met वे बट ओब्योस चे बीजानी भूल माथी चे आपड़ा सिख वानू छे तो जे वस्तु IBM माँ mistake कोई री थी ए वस्तु एसो कोई रू compact आवोड कोई री so first they made it compatible with ISA bus बराबर एलो कोई चे ये ISA bus जोड़ा compatible बनाई बराबर ए इजीली आग करी शक्यां ओफ दे स्टांडर्ड ये आ बे वस्तु कई री चे बे वस्तु मिस्ट्रेक छे ए आई बीए में कई री थी MCA bus design कई री थी त्यारे ए वस्तु छे ए आ पर्टिक्यूलर bus माँ चे वोईड कई री इट हैज सिग्निफिकन टेक्निकल एडवान्टेज ओवर आई एसे बराबर एटले के ए इसे छे ए सिमीलर तु MCA चे के टेक्नोलोजी मां आने मार्केट एक्सेप्टेंस मां बराबर आने इना टेक्निकल एडवान्टेज पुन छे आई एसे करता सम अवफ दे की फीचर्स ओफ इसे बरस ना की फीचर्स जोए आईसे कंपेटेबिलिटी एतो एपड़ आपनामना जोयूट के जे भूल छे आई बीम वड़ाए के रिती ए भूल कॉंपेक वड़ाए इसे बनना वंमा सुधाली नेकिए आईसे जोडे कंपेटिबल बनाव जोनी वश्तु तो चाल बीट चोये वराबर एटले आईसे कार्ट्स विल वर्क इन एसे स्लोट्स देन सेकेंड वन इस थर्टी टू बीट बस बीट्स नाइक एमसे ये द बस वोस एक्सपांडेट तो थर्टी टू बीट्स वराबर जर फोस्ट आईसे हाती एक इतला अपर्टी एज वसतों आईसे मां कि बस मास्टरिंग बस बस स्टांडर्ड मां जोयी के अब जहें एक वच्चेनु डिवाइस छे ए लाया है कि जाले बद्रे वे तो कंट्रोल करें मगृत्रो सेसर नाइब चला या वू नहीं चोथी प्रसेसर नी एफिशेयन्सी चाह अवस्ट्रिंग सपोट करें शहें जैती करीन्या अफिशेंसी चहें वधी जाई प्लग अन्प्ले ओके प्लगलग अंप्ले यतले तम्हें पेनड्रावने अट्टेज करी अन्हें डिरेकली आने अकसर करी शक्षो प्लग एंड प्ले एव न थी के तमार कांफुग्रेशन करूँ पड़े तो इस ओटेमेटिकली कन्फुगर्स एडप्र काड्स सिमिलर टू प्लग एंड प्ले स्टांडर्ड ओफ मॉडन सिस्टम इतले के इस से पन एडप्र काड छे एने कन्फुगर करी लिया छे अबर पड़ेमा सू प्रोब्लेम आई हो जे बे प्रोब्लेम आपने डिस्कुस कही रहा है एक तो कंपेटिबिलेटी एन एक प्रोप्राइडिटरी रही तो ए बधी ए बे डिसद्वांटेज आमारी मॉड कर दीदा आने प्लस आ फीचर्स जे एंसी ए माहा था ए ए तो र पर्षिन आट पर्षिन आतो ब्हस ओर्डाइजेशन एना वे से डिटेल मा डिस्कुस कहीरू के ब्हस ओर्डाइजेशन के वर्क करेचे और यहा टुटल किटला यह टाप नीचे बॉस होएचे प्रोसेसर बॉस, केष बॉस, फ्रोप्स, फ्रोप्स याफटर मेमरी बॉस लोकल आयो बस आफो टैप नी बस होई चे बस ओर्गिनाइजेशन मा इना पची चे स्टांडड आयो बस बराबर चे तेन वी वेल डिसकस आइसे इंडस्ट्री स्टांडड आर्किटेक्ट्चर अने ए अजी पन अत्यारे पन जन्रली सिस्टम मा अवेलेबल चे बराबर अने ISA छे मा टोटल केटला बीट होई चे एट बीट होई चे अने ए अजी रेग्यूलर मा यूज थाई चे अने आपने इनी त्रोन फिगर जोईती है क्रोस सेक्षन आ पर्टिक्यूलर पीन डाग्रम एंड देन आफ्टर वी विल डिसकस इंटरनल यूनित अन एक्स्टरनल य आपने आनू आर्खिटेक्ट्चर जोई हूँ आएसे इंडस्ट्री स्टांडर्ड आर्खिटेक्ट्चर तो इन्डस्ट्री स्टांडर्ड आर्खिटेक्ट्चर आईवू तो एना पछे एने कॉंपिटीशन मा आववा माट माट माइक्रोचनल आर्खिटेक्ट्चर आई तो के आई बी एमें, ब्राबर अने इमा केटला बीट अता तो के 32 बीट ए वाइड छे, ब्राबर अने इमा घणिबेदी एक्स्ट्रा फंक्शनलेटी छे ए आई से करता एड करवा माई वी, जिमके बस मास्टरींग, ब्राबर अने 32 बीट छे तो जयती करीने इनी स्पीड पण वत से, बट ए मार्केट मां चायली नहीं, सुका मेंने नो चायली तो के एना 2 रिजन छे, पेलू तो E के ए इनकंपेटिबल हतु आई से जोडे और बीजी वस्तु के एने प्रोप्राइरिटरी रैखीती, आप 2 पोइंट, इनकंपेटिबल अने प्रोप्राइरिटरी आप 2 वर्ड छे, एकास याद राखवाना छे, एना पछे आपड़े थर्ड जोए E आये से, तो होए बीजानी भूल माथी सिखे, एमा लोको एसु के रूँ तो के जे वस्तु, आइबी एमें डिजैन के रिए MCA बस मा, एने एमा जे बे मिस्टेक रिगेती, ये बे स्टांडर्ड आर्किटेक्च्चुर मा, अने जो MCA बस नी बे फंक्शनालीटी चे बधी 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 फंक्शनालीटी तो अवेलेबल गईरीच, बराबर छे, एटले सु थ्यू के EISA छे, एमा 32 बीट आपी जीदू, कमपेटेबलिटी आईपी, पची बस मास्टरिंग आ एडवांटेज हता, एडवांटेज लेए इन्ने EISA बन आईवी चे, घणिबधी बस चे तो जो 4 मार्किशनों क्वेश्चन होई, तो 2 बस इस कंबाईन मा पूचाये चे, अने नहीं तर जो 3 मार्किशनों क्वेश्चन होई, तो सिंगल बस पूचाये चे, तो मैं सिक्वन सिक्वन्स मा याद राक्षो के पहला आयसे बस आईवी, एमा आहतू, पच्छे एने मार्केट मा, कॉंपेटिशन आप फामाट, M.C. आईवी, ए बेहिनू, बेहिमाथी सारा एडवन्टेज लेए अने EISA बेहिनी, अवी रिते तमें सिक्वन्स मा याद राक्षो तो इज सेशन, थैंक यू